नमस्ते, आज मैं शुरू कर रहा हूँ बिहार में हिंदी सिनेमा संस्कृति, Hindi cinema culture of Bihar. Bihar में कौन कौन से हिंदी फिल्म के निर्देशक रहे हैं, कौन कौन से नायक रहे हैं, कौन कौन से सहनायक रहे हैं, को एक्टर जिनको हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं, कौन कला निर्देशक रहे हैं, कौन खलनायक रहे हैं, कौन म्यूजिशियन रहे हैं, संगीतकार जिनको हम लोग कहते हैं, और आ, कौन गीतकार रहे हैं, और कौन कौन फिल्म में हमारे यहाँ बिहार के प्रतिभावान जो अभिनेत्री अभिनेता जिनको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया, उन सब के बारे में आज विस्तृत चर्चा करेंगे, क्योंकि परीक्षाओं में हिंदी फिल्म से संबंधित बिहार के कलाकारों के बारे में पूछा जाता है, विशेष करके bpsc और बिहार से संबंधित जितनी भी परीक्षाएं हैं उसमें पूछे जाते हैं। मैं आगे और भी आपको बताऊंगा, मैथिली भाषा में जो जो फिल्म बने हैं उनके संबंध में बतलाएंगे, उनके कलाकार के बारे में बताएंगे। भोजपुरी फिल्म में जो आपको प्रगति हुई है बिहार में और उसमें जो कलाकार जिन जुड़े हुए थे उन सब के बारे में या जुड़े हुए हैं उन सब के बारे में बतलाएंगे। और उसके बाद जो है आपको मगही और अंगिका भाषा में भी फिल्म बनी है और उस फिल्म के बारे में भी आपको विस्तृत रूपरेखा आपको प्रस्तुत करेंगे, जो bpsc और अन्य परीक्षा बिहार से संबंधित अन्य परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। यह Bihar Special विशेष करके bpsc के लिए हम बना रहे हैं, जो आप सबके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। उसके बाद ड्रामा के बारे में बताएंगे, रंगमंच के बारे में बताएंगे। बिहारी रंगमंच के कलाकार बहुत ही अच्छे अच्छे जाने पहचाने नाम हैं, उन सब के बारे में बताएंगे, जो आपको विभिन्न तरह के नेशनल और अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल अवार्ड विनर रहे हैं, उन सब के बारे में आपको बताएंगे। तत्कालीन मैं शुरू कर रहा हूं बिहार में हिंदी सिनेमा संस्कृति, Hindi cinema culture of Bihar की हम शुरुआत करने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना बताना चाह रहा हूँ आपको निर्देशक के विषय में जो निर्देशक हमारे राष्ट्रीय गौरव के रूप में रहे हैं, जो बिहार से बिहार के हैं। मैं सबसे पहला नाम आपको फिल्म निर्देशक और फिल्म निर्माता Prakash Jha के बारे में आपको बतलाना चाहता हूं। Prakash Jha जो बेतिया में जन्म लिए हैं, बेतिया जो आपको पश्चिमी चंपारण कहा जाता है वहाँ के हैं। और यह जो हैं आपको इनकी सर्वप्रथम फिल्म जो थी Damul थी और उसी में इनको सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला। यह एक बहुत बड़ी बात है। जिस फिल्मों को राष्ट्रीय आपको फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार मिलता है वह फिल्म को लोग ज़रूर देखते हैं और उनका आपको विभिन्न परीक्षाओं में निश्चित ही पूछा जाता है। तो Prakash Jha Damul फिल्म का के प्रथम फिल्म में ही उनको राष्ट्रीय पुरस्कार मिला और उसके बाद उन्होंने तो बहुत सारी व्यावसायिक फिल्म बनाई जो बहुत फेमस हुई, जिसमें Aarakshan, Apharan, Gangajal, ये सब तो बहुत ही व्यावसायिक फिल्म है जिनकी चर्चा भी हम कर दे रहे हैं। लेकिन मुख्य रूप से हम लोगों को फोकस करना है जो नेशनल अवार्डी फिल्म है उस पर चर्चा करना है, विशेष करके बिहार के, क्योंकि वह परीक्षाओं में पूछा जाता है। और दूसरी बात है कि आपको बहुत सारे पर्सनालिटी के बारे में भी पूछे जाते हैं, जिनमें Prakash Jha के बारे में भी मैंने बता दिया है, क्योंकि Prakash Jha एक ऐसे व्यक्तित्व हैं और उनका कृतित्व उससे भी बड़ा है, क्योंकि संस्कृत में एक श्लोक है कृत्यस्य स्वजीवति, जिसकी कृति महान है वह कालांतर में, कालखंड में भी वह जाने जाते हैं। तो ये तो अभी भी कई तरह के अच्छी अच्छी फिल्म बना रहे हैं, इसलिए मैं आपको बतला दिया हूँ। ये निर्देशक भी हैं और यह फिल्म निर्माता भी है। दूसरे हैं Neeraj Pandey जी, जो Dhoni फिल्म जो बहुत फेमस फिल्म रहा है, जिसमें सुशांत सिंह राजपूत आपको वह नायक की भूमिका में काम किए हैं। Special 26 फिल्म का भी निर्देशन किए हैं, बहुत जाने पहचाने निर्देशक हैं। Naresh Mandal जो Lok Aastha Ke महापर्व Chhath 2018 ईस्वी में बनाए हैं। डा, Dark Night जो 2019 में उनका निर्देशन में बना है और Abhishaap Se 2019 में बना है। इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद हमारे कुछ अन्य जो निर्देशक हैं उसमें Kabir Kaushik है, Navin Bhardwaj है, Manoj Kumar Jha है, अचल मिश्र हैं और Gireesh Ranjan जो हैं वो हैं आपको निर्देशक। Gireesh Ranjan से जी से मुझे अब तो कुछ दिन कुछ साल पहले अभी मरे हैं, मुझसे कई बार उनको भेंट भी हुई है, उनसे बहुत वार्तालाप और रूबरू हुए हैं। और वह जो है कल हमारा है का वह निर्देशन किए थे और कल हमारा फिल्म जो है बहुत प्रसिद्ध फिल्म हुई थी, बिहार में बनी, बिहार के एक्टर और बिहार के सारे यूनिट जो है बिहार के थे, इसलिए आप कह सकते हैं कि एकदम खांटी बिहारी यह फिल्म है जिसके निर्देशक रहे हैं Gireesh Ranjan जी। मैं उनसे बहुत मेरा बहुत व्यक्तिगत संबंध रहा है, मैं उनको व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ। गायक में आपको बहुत नामी व्यक्ति हैं और बराबर पूछे जाते हैं प्रश्न, और यह भी पर्सनालिटी के रूप में, व्यक्तित्व के रूप में, बिहार के व्यक्तित्व से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें Udit Narayan हैं, उनके बेटे आदित्य नारायण हैं, ये भी गीतकार हैं, गायक भी हैं। और Sharda Sinha जो आपको मैथिली, भोजपुरी और मगही, खास करके हिंदी फिल्म में भी यह गाई हैं। कई फिल्म जो हैं इनकी बड़ी प्रसिद्ध रही है जिसमें गाई हैं। Daler Mehndi, Swati Sharma, बनो तनु वेड्स मनु रिटर्न्स में भी यह गाई हैं। तो यह गायक का लिस्ट था, मैं आपको बताया हूँ। पुराने अभि अभिनेता में दो तर दो कैटेगरी हमने आपको रखा है। एक पुराने अभिनेता है जिसमें सबसे पहला अभिनेता तिवारी हैं, रामायण तिवारी जिनको कहा जाता है। प्यारे मोहन सहाय जो बहुत ही चर्चित और खांटी बिहारी आपको नायक रहे हैं, पुराने ज़माने के नायक रहे हैं और इन्होंने कई आपको मैथिली फिल्म, भोजपुरी फिल्म और हिंदी फिल्मों में यह काम किए हैं जो बहुत ही प्रसिद्ध रही है। इसको आप ध्यान रखेंगे। प्यारे मोहन सहाय, ममता गाय गीत मैथिली में इनकी फिल्म बहुत प्रसिद्ध हुई थी, बहुत ही प्रसिद्ध हुई थी, जो हिंदी, मैथिली और भोजपुरी में भी यह नायक के रूप में रहे हैं। श्यामानंद जालान हैं, उसके बाद सुजीत कुमार हैं, कमाल अहमद रिजवी हैं, जो विभाजन के बाद पाक में अब चले गए। पाक में टीवी कलाकार के रूप में, टीवी कलाकार ही नहीं, नायक के रूप में और बहुत सारे निर्देशक सह निर्देशक के रूप में भी काम कर रहे हैं, लेकिन पहले डिवीज़न से पहले यहीं के थे कमाल अहमद रिजवी। शत्रुघ्न सिन्हा जो काफ़ी नामचीन आपको एक्टर रहे हैं, व्यावसायिक फिल्म के एक्टर रहे हैं, यह ध्यान रखिएगा। और परीक्षाओं में मुख्य रूप से आपको जिनको अवार्ड मिला है या जिस फिल्म में अवार्ड मिला है उस पर ज़्यादा पूछा जाता है। वैसे यह ऐसे व्यक्तित्व हैं जो व्यक्तित्व bpsc के व्यक्तित्व श्रेणी में भी यह पूछे जा सकते हैं, क्योंकि यह आपको केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं और आपको फिल्म के अभिनेता, जाने माने अभिनेता रहे हैं, इसलिए यह बिहार के व्यक्तित्व में भी पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने इनको प्रमुखता से शामिल किया हूँ। शेखर सुमन जो फिल्म के अभिनेता और टीवी के हास्य कलाकार के रूप में, हास्य अभिनेता के रूप में इनकी एक अलग प्रसिद्धि रही है। उसके बाद आपको मनमोहन है, भूषण तिवारी है, और उसके बाद आपको मैं बतला रहा हूँ ललन पांडे हैं जो हमारे पड़ोस में ही रहते हैं। इनसे मेरा व्यक्तिगत लगाव है, काफ़ी अच्छे व्यक्ति हैं और इन्होंने फाइनल मैच जो जिनके निर्देशक रहे हैं संतोष बादल, वो भी बिहार के ही हैं, तो उनके निर्देशक में फाइनल मैच में भी इन्होंने नायक की भूमिका में रहे हैं। We return of doctor Jagdish Chandra Bose जो एक तरह से राष्ट्रीय फिल्म की श्रेणी में आता है और या इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों में इसका डायलॉग है, तो इंग्लिश वाले लोग भी खूब देखते हैं और हिंदी वाले लोग भी देखते हैं। वैसे यह जो आपको भोजपुरी फिल्म, मराठी फिल्म से लेकर के आपको बंगला फिल्म में भी इन्होंने काम किया है। और स्मृति ईरानी जो केंद्रीय शिक्षा मानव संसाधन मंत्री रही हैं, उनके साथ भी इनको काम करने का मौका मिला है। तो यह जाने पहचाने आपको रंगमंच में भी इनका बहुत ही अच्छा काम किया गया है इनके द्वारा। और आपको बता देते हैं कि आपको जो प्यारे मोहन सहाय जो इनके सीनियर भाई के रूप में थे, उनके साथ भी रंगमंच के अच्छे जाने पहचाने नाम हैं, वह हैं ललन पांडे जी। उसके बाद नवीन अभिनेता में मनीष चतुर्वेदी हैं, आदित्य कुमार है, गैंग्स ऑफ वासेपुर हैं, प्रभाकर शरण जो इनकी खासियत है कि हिंदी और अमेरिकन लैटिन फिल्म में काम किए हैं। बिहार के प्रथम व्यक्ति नायक हैं जो हिंदी लैटिन अमेरिका फिल्म में, हिंदी फिल्म में तो अभिनेता रहे ही हैं, या आपको अमेरिकन लैटिन फिल्म में काम करने का सौभाग्य बहुत कम भारतीयों को मिलता है, या तो बिहारी होकर के भी इस फिल्म में इनको काम करने का मौका मिला है। विकास कुमार जो है परमाणु फिल्म में परमाणु फिल्म में काम करने का मौका मिला, जो काफ़ी इसकी चर्चा हुई और काफ़ी इसको अवार्ड भी मिला है। मनोज बाजपेयी जो आपको National Film Award इनकी फिल्म में मिली है, जो सत्या, पिंजार, भोंसले तीन तीन फिल्मों में इनका इनको नेशनल अवार्ड मिला है। वैसे सूल फिल्म भी इनकी काफ़ी प्रसिद्ध फिल्म हुई है। और यह जो हैं बेलवा गांव के हैं, आपको चंपारण के रहने वाले हैं और हमारा जो गांव है उसके काफ़ी नज़दीक के ही हैं ये आपको मनोज बाजपेयी हैं। संजय मिश्र जी हैं, Filmfare critic award best actor आंखों देखी में इन, इनको मिला है। ये भी बहुत जाने पहचाने नाम है। और अभी हाल में आपको बहुत बहुचर्चित हुए हैं सुशांत सिंह राजपूत, जिनको छिछोरे फिल्म को नेशनल, इनके छिछोरे जो फिल्म है उनको नेशनल अवार्ड मिला। और सबसे बड़ी बात है दादा साहेब फाल्के अवार्ड भी इनको मिला है। यह एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि दादे दादा साहेब फाल्के अवार्ड बड़े ही अनुभवी और बड़े ही बुजुर्ग आपको निर्देशक, अभिनेता, अभिनेत्री को मिलता है। और यह तो अभी समझिए कि फिल्म में अभी कदम ही रखे थे और इसमें इन्होंने दादे साहब फाल्का फाल्के अवार्ड मिला है। यह बहुत ही गौरवान्वित करने वाला है। इसके बाद यह जो थे ओलंपियाड में भी ये पढ़ने में भी बहुत तेज़ थे, सेंट करेंस स्कूल पटना से पढ़े हुए हैं। और यह आपको बता देते हैं कि ओलंपियाड जो फिजिक्स ओलंपियाड में यह टॉप श्रेणी में रहें। और इनको आपको बता देते हैं अमेरिकन के कई साइंटिस्ट साइंटिफिक जो सेंटर्स हैं उसमें इनको काफ़ी बुलाहटा आया कि भाई आप यहाँ आके काम करें। साइंटिफिक टेम्परामेंट होते हुए भी इन्होंने बहुत अच्छा अभिनय किया, लेकिन आ, कई कारणों से और किस कारण से अभी भी इन पर खोज जारी है। और एक दुखद समाचार इन दिनों मिला था और वह है इनकी दुखद मौत। और इस मौत के पीछे क्या कारण है अभी अनुसंधान जारी है, लेकिन हम लोगों के लिए अगर कहीं खुशी है तो कहीं गम है। गम है उनके जाने का, खुशी है फाल्के अवार्ड का, खुशी है कि इतना कम उम्र में और इतनी बड़ी उपलब्धि और इतने अच्छे एक्टिंग एक्टर को और एक्टिंग को हम लोग खो दिए। यह एक दुखद खबर है जो हम लोगों के लिए एक बहुत ही पश्चाताप के अलावे और कुछ नहीं कह सकते हैं। मैं आपको बतला रहा हूँ कि इसके बाद हैं पंकज त्रिपाठी जी हैं, जिनको आपको न्यूटन फिल्म में national film award special mention special mention कर करके उनका आया है, जो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। अविनाश तिवारी जी लैला मजनू बुलबुल फिल्म में यह नायक की भूमिका निभाए हैं। विनय पाठक खोसला का घोंसला फिल्म में काम किए हैं। इसके बाद है आपको कुछ टीवी कलाकार, क्योंकि टीवी आजकल बहुत प्रसिद्ध होते जा रहा है और इसके बिना अछूता रह जाएगा यह हमारा जो बिहार में हिंदी सिनेमा संस्कृति जो चैप्टर है, तो इसमें आपको टीवी कलाकार में हैं बिहार से अहम शर्मा, महाभारत सीरियल महाभारत सीरियल 2013 जो बनी बनी थी उसमें कर्ण की भूमिका में है। महाभारत सीरियल पहले भी बनी है और नवीन भी बनी है, मैं नवीन की बात कर रहा हूँ। उसके बाद है गुरमीत चौधरी जो टीरियल टीवी सीरियल में श्री राम की भूमिका में रहे हैं, ये भी बिहार के हैं। और मैं आपको एक बात बताना चाह रहा हूँ, खलनायक में आपको अभिमन्यु सिंह जो अक्स और रक्त चरित में काम किए हैं। अखिलेंद्र मिश्र जो टीवी कलाकार के रूप में बहुत जाने जाते हैं, याकू याकू इनका बहुत फेमस डायलॉग है और बहुत ही चंद्रकांता में यह काम किए हैं, बहुत प्रसिद्धि हासिल की है। मैं आपको अब आगे बतला रहा हूँ कि यह जो है बिहार की जो पहली आधुनिक फिल्म के रूप में जाना जाता है वह कल हमारा है, जिसके नायक कुणाल हैं। और यह जो है बिहार में बनी प्रथम आधुनिक फिल्म के रूप में यह जाना जाता है, नायक कुणाल हैं और कल हमारा है। लेकिन हमारा इतिहास बहुत पुराना है।
यह जो है बिहार की पहली प्राचीन फिल्म जो पुनर्मिलन हुआ था 1931 में महाराजा भूपेंद्र सिंह के द्वारा बनाया गया था। यह पहली फिल्म का ऐतिहासिक श्रेय बिहार को जाता है 1931 में। आप समझ सकते हैं जब देश आज़ाद भी नहीं हुआ था उस समय यह फिल्म बनी थी हम लोगों के बिहार से। वैसे फिल्म यह एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, इसको आप ध्यान रखेंगे, ये दोनों को ध्यान रखना है। और कल हमारा जो है सो आधुनिक हिंदी फिल्म का प्रथम है और वह प्राचीन मीन्स पहली फिल्म प्राचीन ओल्ड फिल्म के रूप में हुआ है, क्योंकि तकनीकी रूप से आप समझ ही रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें नवीन डेवलपमेंट में हुई, क्योंकि यह जो है आपको 1980 के बाद हुआ, 1982 के आसपास यह बनी है। आपको बता देते हैं इनकी आपको कुणाल जो हैं वह बुद्धदेव सिंह के पुत्र रहे हैं, जो उस समय आपको पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर रहे हैं। संजोग से मेरे नाना जी भी उस समय पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बिहार के रहे और वह केंद्र वह जो थे आपको कैबिनेट मिनिस्टर थे और हमारे नाना जी आपको राज्य मंत्री थे। तो इसीलिए मैं उनको व्यक्तिगत रूप से इन दोनों व्यक्ति को जाना था और जब फिल्म आई थी तो उस समय हम लोगों को बचपन में देखने का भी मौका मिला था। तो यह आपको बतला देते हैं। इसके बाद बिहार में हिंदी फिल्म का दृश्यांकन स्थल जो शूटिंग प्लेस के रूप में भी जाना जाता है, कई अच्छी अच्छी फिल्में यहाँ बनी हैं, यहाँ शूटिंग हुई है, जिसको जॉनी मेरा नाम देवानंद की बहुत ही जानी और पहचानी और सफलतम फिल्म के रूप में जाना जाता है। कालका जो शत्रुघ्न सिन्हा के द्वारा किया गया था, शूल जिसके बारे में हमने आपको चर्चा किए ही, मनोज बाजपेयी जी का है। गांधी जो आपको बहुत ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर की फिल्म है, रिचर्ड एटेनबरो के द्वारा जो आठ ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त फिल्म है, इसमें आपको गांधी यहाँ की गांधी फिल्म की शूटिंग हुई है। माझी द माउंटेन मैन जो बहुत ही चर्चित है आजकल, आपको बता रहे हैं, नवाजुद्दीन सिद्दीकी इसके नायक है, राधिका आप्टे नायिका है, पंकज त्रिपाठी जिनके बारे में मैंने आपको बताया है, शाह नायक को एक्टर है, पंकज त्रिपाठी जाने माने नाम है जिनके बारे में मैंने अभी तुरंत बतलाया है। समुराय, समुराय जो है तमिल फिल्म है, लेकिन उस वह उसका फिल्मांकन शूटिंग बिहार में हुआ है। यह बहुत महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है। हाफ गर्ल फ्रेंड चेतन भगत के उपन्यास पर आधारित है। लोकनायक Prakash Jha द्वारा निर्देश इस निर्देशित फिल्म है, उसके निर्देशक हैं आपको Prakash Jha हैं। Prakash Jha बेतिया के रहने वाले हैं और संजोग से जब एमपी का इलेक्शन हो रहा था, मेरे नाना जी वहाँ से एमपी में जीते थे और वह हार गए थे, तो उस समय उनसे बहुत रूबरू होने का मौका मिला था Prakash Jha से और उनके बारे में जानने का बहुत मौका मिला था। आपको मैं इनके बारे में और भी आगे चर्चा करूंगा। आपको मैं बतला रहा हूं कि बिहारी अभिनेत्री भी बहुत फेमस रही है। प्राचीन अभिनेत्री में मैं कुछ नाम बतलाना चाह रहा हूं जो आप लोग हो सकता है आप जानते होंगे। उसमें Kumkum है जिनका नाम है Zebunissa. वह जो है हुसैनाबाद, जो हुसैनाबाद राज था, वह हुसैनाबाद राज परिवार की यह लड़की हैं और वह शेखपुरा बिहार के की रहने वाली हैं और उन्होंने कम से कम आपको लगभग 115 फिल्मों में काम किया। Mr X in Bombay 1964 में, Mother India जो काफ़ी प्रचलित फिल्म थी आपको उसमें भी इनको काम करने का मौका मिला 1957 में, Kohinoor में 1960 में, Naya Daur जो दिलीप कुमार जो आपको फिल्म के बहुत बड़ी हस्ती माने जाते हैं उनके साथ काम करने का मौका मिला। Ujala, Lalkaar ऐसी बहुत ही अच्छी अच्छी फिल्मों में इनको काम करने का मौका मिला। Kumkum जो बिहार की रहने वाली हैं और हुसैनाबाद शेखपुरा में की रहने वाली हैं और हाल ही में आपको समझिए कि 1920 में यह डेथ की हैं, 86 इयर्स ओल्ड होकर के यह मरी हैं। तो उसके बाद है Premlata Mishra हैं, Kahin Chhuth Nah Jaye Chhath इनकी फिल्म है। यह लेखिका भी हैं, यह मैथिली फिल्म में भी काम की है, भोजपुरी फिल्म में काम की है, रेडियो दूरदर्शन में भी काम की हैं और फिल्म अभिनेत्री के रूप में भी काम की हैं। आपको मैं आपको बता रहा हूँ Rekha Sahay, इनकी भी कई फिल्म हैं। Rekha Sahay जो Aage Maut है 1987 में है, Kistein 1991 में, Daaira 1996 में, टेली फिल्म हिंडोला 1993 में आपको यह फिल्मांकन किया गया है। इनके पति केंद्रीय मंत्री के रूप में रहे हैं, जाने माने व्यक्ति हैं। तो आपको मैं इनके नेक्स्ट मैं बता रहा हूँ नीतू चंद्रा। नीतू चंद्रा जो आपको अभिनेत्री भी रही हैं और वह प्रोडक्शन हाउस भी चलाती हैं। आपको मुख्य रूप से प्रोडक्शन का काम, प्रोड्यूसर का काम करती हैं। अब चंपारण टॉकीज़ इन्हीं का है, प्रोडक्शन हाउस ये इनका है। और यह अंग्रेज़ी, ग्रीक, कन्नड़, तेलुगु फिल्म में काम करने का आपको मौका मिला है। यह बिहार की पहली ऐसी अभिनेत्री हैं जिनको बहुभाषी फिल्मों में काम करने का मौका मिला है, जिसमें अंग्रेजी, ग्रीक, कन्नड़, तेलुगु फिल्मों में काम करने का मौका मिला है। पटना से पली बढ़ी हैं। मैं आपको बता देता हूं, अनुरीत अनुरीता झा बहुत प्रसिद्ध आपको Actress है। गैंग्स ऑफ वासेपुर प्रथम और द्वितीय फिल्म की अभिनेत्री के रूप में रही हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इनको मिथिला मखान फिल्म के अभिनेत्री में इनको यह फिल्म को 63 National Film Award मिला। यह एक बहुत बड़ी बात है जो मैथिली भाषा में यह फिल्म बनी थी मिथिला मखान। मैं आप कहिए, आप मिथिला मखान की चर्चा इसमें क्यों आप सर कर रहे हैं, क्योंकि थोड़ी सी चर्चा करना होगा। वैसे मिथिला मैथिली जो हम आपको सिनेमा के बारे में बताएंगे उसमें विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन यहाँ पर अनुरीता झा जो हिंदी फिल्मों में काम करती हैं, लेकिन इनको National Film Award मिला था, इसलिए मैंने इसमें चर्चा किया हूँ। आगे मैं और भी चर्चा करूँ करूँगा। सोनाक्षी जो सो, सोनाक्षी सिन्हा जो हैं, आप शत्रुघ्न सिन्हा और पूनम सिन्हा की बेटी हैं। दबंग 2010 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में फिल्म फेयर पुरस्कार इनको मिला है। और यह जो हैं आपको बता दें कि कई व्यावसायिक फिल्मों के लिए जानी जाती हैं। मैं आपको बता रहा हूँ नेहा शर्मा जो यंगिस्तान क्रूक फिल्म की अभिनेत्री के रूप में जानी पहचानी नाम है। आयशा शर्मा सत्यमेव जयते फिल्म की अभिनेत्री के रूप में नहीं है, बिहार की हैं। शिल्पा शुक्ला सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री फिल्म फेयर अवार्ड, जो यह फिल्म है, आप सोचेंगे यह फिल्म है कि सर ऐसे ही हंसी मजाक कर रहे हैं, यह फिल्म है बीए पास, यह फिल्म है बीए पास, उसी में इनको फिल्म फेयर अवार्ड मिला। आपको वैशाली की रहने वाली हैं। सांधली सिन्हा जो तुम बिन फिल्म में यह अभिनेत्री के रूप में काम की है। मैं कुछ आपको बिहारी संगीतकार, बिना संगीत का तो जीवन ही आपका व्यर्थ है, तो संगीतकार की चर्चा करना बहुत ज़रूरी है। चित्रगुप्त जो जाने माने संगीतकार रहे हैं, उनकी बहुत फेमस गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ैबो, यह जो फिल्म है है तो भोजपुरी, लेकिन पहली इन्होंने आपको संगीत दिया था और काफ़ी हिंदी, भोजपुरी, मैथिली सब में इनको संगीतकार के रूप में जाना जाता है। और इस फिल्म जो है मैं आपको बता दूं, इस फिल्म के या संगीतकार रहे और Kumkum इस फिल्म की अभिनेत्री रही है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता दिया हूँ, जबकि यह भोजपुरी फिल्म है। Kumkum जबकि एक सौ पंद्रह फिल्मों में काम की है, मात्र एक ही पहली फिल्म है और अंतिम फिल्म है वह है गंगा मैया तोहे पिय पियरी चढ़ैबो, जिसमें Kumkum अभिनेत्री हैं और ये संग, चित्रगुप्त संगीत दिए हैं। आनंद मिलन मिलिंद जो हैं आप जान ही रहे हैं, बहुत जाने पहचाने संगीतकार हैं। ऋत्विक सान्याल हैं जो संगीत नाटक अकादमी इनको अवार्ड प्राप्त है करता है। पंडित प्रसून बनर्जी जो पाटियाले पटियाला घराना के हैं, तो ऐसे संगीतकार हमारे बिहार में रहे हैं। मैं इस क्रम में आपको आगे मैं बतलाऊंगा मैथिली, भोजपुरी, अंगिका और अंगिका के बारे में आपको बतलाऊंगा। तो इस क्रम में आप जारी रखेंगे, इसको देखते रहेंगे, क्योंकि आपको सिनेमा और खेल कूद से भी पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपको चर्चा किया है। सभी परीक्षाओं के लिए आपको शुभकामना। जय हिंद, जय भारत।